Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार राशन कार्ड को लेकर एक बड़ी अपडेट जो यहाँ पे जारी की गई है। दोस्तों, बिहार राशन कार्ड को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि अब जो है आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं राशन कार्ड के लिए। यानी कि अगर आप जो है नया राशन कार्ड बनवाना चाहते हैं तो ऐसे में आपको जो यहाँ पे ऑफलाइन आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी अगर आप जो है नए राशन कार्ड के लिए आवेदन करना चाहते हैं या फिर राशन कार्ड में सुधार करना चाहते हैं, कुछ बदलाव करना चाहते हैं, तो ऐसे में आप लोगों को एक ऑफलाइन फॉर्म जो होता है वो भरकर अपने आरटीपीएस काउंटर पे देना होता है। लेकिन अब जो है इसकी प्रक्रिया जो है बदल दी गई है। अब आपको जो है यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करना होगा। अगर आप जो है नए राशन कार्ड के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप जो है ऑनलाइन भी आवेदन कर सकते हैं। तो किस प्रकार से आप लोग का जो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन होने वाला है, इसके लिए जो है एक अलग वेबसाइट यहाँ पे जारी होने वाली है। तो किस प्रकार से आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन होगा, इसकी क्या प्रक्रिया होने वाली है, लगभग जो है छः स्टेप में जो है आपको यहाँ पे प्रक्रिया पूरी करनी होगी राशन कार्ड के लिए आवेदन की। तो आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देने वाले हैं कि किस प्रकार से जो यहाँ पे राशन कार्ड की प्रक्रिया शुरू की गई है ऑनलाइन आवेदन की, और कब तक जो है आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, किस प्रकार से आप लोगों का आवेदन होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक का देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो।
तो जैसा कि आप देख पाऊँ दोस्तों, मेरे पास जो यहाँ पे एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है, यहाँ पे आप देख पाऊँ दोस्तों बताया जा रहा है नए राशन कार्ड के लिए अब ऑनलाइन आवेदन, यानी कि दोस्तों बिहार में जो है अब नए राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। लेकिन आपका ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से होने वाला है इसके बारे में भी यहाँ पे जानकारी दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे जो एक नई वेबसाइट बनाई जाएगी और उसी पे जो है आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है उसके बारे में आपको जानकारी देते हैं और आप लोग का जो ऑनलाइन आवेदन है वो किस प्रकार से होने वाला है, उसकी क्या प्रक्रिया होने वाली है वो भी हम यहाँ पे आपको बता देंगे। तो यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों बताया जा रहा है कोरोना काल में राशन कार्ड के लिए लाभार्थियों को अब आरटीपीएस काउंटर का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा, वो अब घर बैठे नए राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों आप लोग को जो आरटीपीएस काउंटर पर जाने की ज़रूरत नहीं है, अब जो है आप घर बैठे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों बहुत दिनों से इसके बारे में जो चर्चा हो रही थी, बहुत दिनों से जो है इसको लेकर अपडेट आया था, लेकिन जो है ऑनलाइन आवेदन शुरू नहीं किया गया था। लेकिन फिर से जो यहाँ पे अपडेट जारी कर दिया गया कि अब जो है आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन जो है वो शुरू कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों बताया गया है इसको लेकर आपूर्ति विभाग ने निर्देश जारी किया है। नए राशन कार्ड के लिए लाभार्थियों को विभाग के द्वारा जारी वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है विभाग की तरफ से एक नई वेबसाइट जारी की जाएगी और उस वेबसाइट पे आप लोगों का आवेदन होगा। अब यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों बताया जा रहा है कि आप लोगों का जो वेबसाइट है वो जारी हो चुका है, यानी कि वहाँ से आप लोगों को आवेदन करना होगा। लेकिन मैंने जो है बहुत प्रयास किया, लेकिन यहाँ पे हमें जो है वेबसाइट अभी तक नहीं मिला है। हो सकता है कि अभी जो है वेबसाइट जारी ना हो, इसके बारे में जो है सिर्फ अपडेट जारी कर दिया गया कि जल्द ही आप लोग का जो वेबसाइट है वो जारी हो जाएगा, जल्द ही आप लोगों का आवेदन जो है वो शुरू हो जाए। लेकिन मैंने अभी जो है पूरा कोशिश किया, लेकिन हमें जो है यहाँ पे वेबसाइट नहीं देखने को मिला।
जैसे ही हमें वेबसाइट यहाँ पे देखने को मिलेगा, मैं आपको एक प्रॉपर वीडियो बनाकर जानकारी दे दूंगा कि किस प्रकार से किस वेबसाइट से आपको आवेदन करना है। पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखा दूंगा कि नए राशन कार्ड के लिए और राशन कार्ड में नाम जोड़ने के लिए किस प्रकार से आप लोगों का जो ऑनलाइन आवेदन होगा वो मैं पूरा प्रॉपर आपको करके भी दिखा दूंगा। तो अभी जो है मुझे वेबसाइट नहीं दिखा है, लेकिन यहाँ पे जो जानकारी दिया जा रहा है उसके मुताबिक जो है आप लोगों का जो वेबसाइट है वो जारी हो चुका है। तो यहाँ पे बताया गया दोस्तों, इसके लिए वेबसाइट पर छः स्टेप में मांगी गई सूचनाएं अपलोड करनी होगी। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो नई वेबसाइट बनाई गई है उस पर जो है छः अलग अलग स्टेप्स हैं, उसमें आप लोगों को जो है डिटेल मांगा जाएगा और उस स्टेप को आपको भरना होगा। उसके बाद आप लोगों का जो ऑनलाइन आवेदन है वो हो जाएगा। ऑनलाइन आवेदन के बारे में और भी जानकारी दिया गया कि किस प्रकार से आप लोग का ऑनलाइन आवेदन होगा। तो यहाँ पे आप देख पाऊँ बताया जा रहा है ऑनलाइन आवेदन के बाद मोबाइल पर आएगा मैसेज, यानी कि जैसे आप ऑनलाइन आवेदन कीजिएगा उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक मैसेज आएगा। यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है दोस्तों, इसमें लाभावुक का रजिस्ट्रेशन, लॉगिन, आवेदन का डिटेल, परिवार में सदस्य के कुल संख्या मांगे गए कागजात अपलोड करने के बाद सबमिट करना होगा। यानी दोस्तों यहाँ पे जो है आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद फिर से लॉगिन करना होगा, उसके बाद आप लोगों का जो आवेदन करना होगा और आपका जो परिवार का डिटेल है, आपके परिवार में कितने सदस्य हैं उनका पूरा डिटेल आप लोगों को वहाँ पर डालना होगा। साथ में आप लोगों को जो डॉक्यूमेंट डालकर उसके बाद आप लोगों को अपलोड करके उसको सबमिट करना होगा। उसके बाद बताइएगा दोस्तों, आवेदन सबमिट होने के बाद आवेदक के मोबाइल नंबर पर इसका एसएमएस आएगा। यानी कि आप लोग जैसे ही अपना आवेदन सबमिट कर देते हैं, आप लोगों को मोबाइल नंबर पे एक जो है मैसेज आएगा कि आप लोगों का जो एप्लीकेशन नंबर है वो ये है। आप इस एप्लीकेशन नंबर से जो है अपना स्टेटस है वो चेक कर सकते हैं। यहाँ पे बताएगा दोस्तों, जिससे आवेदन आपूर्ति विभाग के साइट पर चला जाएगा। इसके बाद विहित प्रक्रिया के बाद लाभार्थी के नए राशन कार्ड संबंधित अनुमंडल पदाधिकारी के द्वारा जारी किया जाएगा। यानी कि दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे फाइनल सबमिट करते हैं आपके मोबाइल पे मैसेज आ जाएगा, तो समझ जाइए कि आप लोग का आवेदन हो चुका है। और उसके बाद जो है आप लोग का आवेदन की आगे प्रक्रिया की जाएगी और आप लोग का जो अनुमंडल पदाधिकारी होते हैं उनके द्वारा आप लोग का जो है राशन कार्ड निर्गत किया जाता है, तो वहाँ से आप लोग का जो राशन कार्ड है वो बनाया जाएगा। अब इस पर जो है और भी कुछ जानकारी दिया गया है कि कौन कौन लोग जो है इसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं, कौन कौन लोग जो इसके पात्र नहीं है। तो यहाँ पर बताया गया दोस्तों इन लोगों को नहीं मिलेगा इसका लाभ। यहाँ पे बताया दोस्तों, नया राशन कार्ड सिर्फ पात्र लाभार्थियों का ही बनेगा, वैसे लाभार्थियों का नहीं बनेगा जो आयकर अदा करते होंगे, यानी कि जो इनकम टैक्स पे करते हैं उनका जो यहाँ पे राशन कार्ड नहीं बनेगा। तो ये जो है पहले भी नियम था। इसके अलावा वैवाहिक कर तीन कमरे या उससे अधिक पक्का कंक्रीट छतयुक्त मकान वाले गृहस्थी जो स्वयं की स्वामित्व की हो, परिवार की किसी सदस्य का मासिक आय बीस हज़ार रुपये से अधिक आय, दो पहिया वाहन, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन उपलब्ध हो, चार पहिया वाहन हो, तो ये लोग जो है यहाँ पे आवेदन नहीं कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके पास जो है तीन रूम का कमरा है, जो कि आप लोगों का जो है पक्का कमरा है, यानी कि कंक्रीट से बना हुआ कमरा है, और आप लोगों का जो है मकान खुद का है और साथ में जो आपके परिवार का किसी सदस्य का बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा यहाँ पे मासिक आय है, तो वो भी आवेदन नहीं कर सकते हैं। साथ में आपके पास अगर दो पहिया वाहन है तो भी आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, ये सारा चीज़ अगर उपलब्ध है तो भी आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। अगर आपके घर में चार पहिया वाहन है तो भी आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। ये सभी जो पहले से यहाँ पे आवेदन नहीं कर सकते थे, जिनको कि आवेदन करने से पहले भी यहाँ पे रोका गया था, वही लोग यहाँ पे आवेदन नहीं कर सकते हैं।
बाकी जितने भी यहाँ पे लाभार्थी हैं वो आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे बताया गया लाभुकों को अब आरटीपीएस का नहीं लगाना पड़ेगा चक्कर। उसके बाद बताया गया आपूर्ति विभाग के वेबसाइट पर करना होगा ऑनलाइन आवेदन। तो अभी जो है यहाँ पे वेबसाइट है वो जारी नहीं किया गया है। मैंने बहुत ही ज़्यादा प्रयास किया कि मैं वेबसाइट यहाँ पे ढूंढ लूँ, मुझे जो वेबसाइट नहीं मिला है। किसी भी ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है वो वेबसाइट नहीं दिया गया है जहाँ से आप जो अभी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हो सकता है दोस्तों कि अभी जो आप लोग का वेबसाइट है वो बन रहा हो, आप लोग का जो वेबसाइट है वो अभी चालू नहीं किया गया है, लेकिन जैसे ही चालू होगा मैं आपको यहाँ पे अपडेट दे दूंगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो अपडेट निकल के आ रही है दोस्तों कि जल्द ही आप लोग का जो ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएगा। हालांकि इस पेपर कटिंग के माध्यम से बताया जा रहा है कि आप लोग का जो आवेदन है वो शुरू हो चुका है नए वेबसाइट पे, लेकिन यहाँ पे जो नया वेबसाइट है वो नहीं मिल रहा है और हो सकता है कि अभी जो नया वेबसाइट जारी ना हो तो इसीलिए जो है अभी वेबसाइट नहीं मिल रहा है। और जब भी यहाँ पे आप लोगों का वेबसाइट मिलेगा मैं आपको प्रॉपर जानकारी दे दूंगा कि आपको किस वेबसाइट से आवेदन करना है। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो अपडेट निकल के आ रही है नए राशन कार्ड को लेकर। अगर आप जो नए राशन कार्ड के लिए अब आवेदन करना चाहते हैं तो कुछ दिन रुक जाइए, आप लोगों का जो है ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएगा।
आशा करता हूं दोस्तों कि मैंने आपको जानकारी दे दिया है कि बिहार राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से शुरू होने वाला है, किस प्रकार से आप लोग जो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, इसकी क्या प्रक्रिया होने वाली है, इसके बारे में मैंने आपको जानकारी दे दिया है। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।